durg के खपरी में आयोजित राष्ट्रीय कृषि मेला और संगोष्ठी कार्यक्रम में मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय और कृषि मंत्री रामविचार नेताम शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने कार्यक्रम स्थल पर लगी प्रदर्शनी एवं वहां लगे स्टॉल का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान मुख्यमंत्री श्री साय ने कश्मीरी बेर और एप्पल का स्वाद चखा।
मैं धन्यवाद देना चाहूंगा chattisgarh युवा प्रगतिशील किसान संघ को, जिन्होंने पिछले तेरह वर्षों से इस क्षेत्र में, कृषि के क्षेत्र में अलग जगाए हुए हैं, हमारे किसान बंधुओं को प्रोत्साहित कर रहे हैं और जिसका परिणाम है कि यहाँ पर टमाटर, लौकी, भाटा, खीरा, ये सबका भारी मात्रा में उत्पादन हो रहा है। यहाँ के किसान केला, पपीता, अमरूद, ड्रैगन फ्रूट, सीताफल, एप्पल एप्पल बेरी, स्ट्रॉबेरी जैसे जो कैश देने वाला जो फल है, इसका भी उत्पादन किसान कर रहे हैं और ये सब में किसान संघ का बड़ा योगदान है, इसलिए वो बहुत बधाई के पात्र हैं और उनसे अपेक्षा है कि आगे भी इसी तरह से किसानों को प्रोत्साहित करते रहें। हमारा ये भारत देश कृषि प्रधान देश है, हमारा ये chattisgarh धान का कटोरा कहलाता है और ये आप जैसे किसानों के बदौलत ही ये chattisgarh धान का कटोरा है। और हमारे संचालक जी बोल रहे थे कि ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसानों की सरकार है और वास्तव में आप लोग अगर चिंतन करेंगे तो निश्चित रूप से आजादी के 75 वर्षों में जो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकाल रहा है, चाहे वो भारत सरकार में अटल जी की सरकार हो, चाहे आज 9-10 साल से नरेंद्र मोदी जी की सरकार हो, या प्रदेशों में जहां भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार हो, हमारा chattisgarh में डॉक्टर रमन सिंह के नेतृत्व में जो 15 साल सरकार चली, इसमें अगर आप लोग किसानों के हित की बात करेंगे तो निश्चित रूप से पिछली किसी भी सरकार से इस सरकार का चिंतन किसानों के प्रति आपको बड़ा साबित होगा। श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी की बात करते हैं, वो विपक्ष में रहे तो लगातार किसानों के बीच में ही घूमते रहे, किसानों की समस्या से अवगत हुए और आप लोगों को मालूम है कि उन्होंने ही इस देश में किसान क्रेडिट कार्ड शुरू किया। उसके पहले हमारे किसान अच्छा खेती करना है तो महाजनों से कर्जा लेते थे, पूंजी उनसे लेते थे और साल के अंत में सवैया डेढ़ा वापस करते थे। करते थे कि नहीं? सौ रुपया का सवा सौ रुपया या डेढ़ सौ रुपया वापस करते थे साल भर के बाद में। लेकिन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी किसानों की इस समस्या को समझे और किसान क्रेडिट कार्ड इस देश में लागू किए और कम ब्याज में किसानों को पूंजी मिलना प्रारंभ हुआ, जिसको हमारे chattisgarh के मुखिया उस समय के doctor Raman Singh ji cooperative bank में किसान क्रेडिट कार्ड में इंटरेस्ट जीरो परसेंट कर दिए थे। किए थे कि नहीं? तो कितना बड़ा भला हुआ किसानों का। अच्छा खेती करने के लिए उनको पूंजी मुहैया होना शुरू हुआ। फसल बीमा योजना पहले से इस देश में था, लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय ही ये फसल बीमा का भी सरलीकरण हुआ और ज्यादा किसान फसल बीमा योजना से लाभ लेना शुरू किए। अब जब पंद्रह साल हमारी सरकार थी, डॉक्टर रमन सिंह की सरकार, तो आप लोगों को मालूम है कि किसानों के खेत में पानी पहुंचे, इसके लिए बिजली कनेक्शन देने का काम शुरू किए। पहले हजारों में संख्या थी जो मतलब बिजली पंप से अपने खेतों में पानी पहुंचाते थे, लेकिन पंद्रह साल में वो संख्या लाखों में चला गया। हमको मालूम है कि चार लाख से भी ज्यादा किसानों को बिजली के द्वारा मतलब उनके खेतों में पानी पहुंचाने का काम भारतीय जनता पार्टी की पंद्रह साल की सरकार ने किया। तो ये सब चिंता भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया। डॉक्टर अ, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसानों की आय दुगुना करने के लिए इस देश में प्रधानमंत्री सिंचाई योजना लागू किए, है ना। और भी कई तरह का मतलब किसान चैनल शुरू किए।